तो पंकज जी भाई आप लोग गलती करने जा रहे हैं क्या? बट एक चीज और भी है, ऐसा नहीं कि प्रधानमंत्री जी ने जो शब्दों का इस्तेमाल किया उसकी हम यहाँ पे आ, कोई बहुत तारीफ कर रहे हैं, लेकिन यह भी सच्चाई कि कांग्रेस वालों ने भी प्रधानमंत्री को ऐसे शब्दों से नवाजने से कभी कोई परहेज नहीं किया, चाहे गुजरात का चुनाव अभी का हो, चाहे 2014 का लोकसभा का चुनाव हो, चाहे मणिशंकर अय्यर हो, चाहे तमाम लोग हैं, वो ऐसे शब्दों का इस्तेमाल प्रधानमंत्री जी के लिए करते रहे हैं। तो अगर प्रधानमंत्री जी ने आपके लिए या Rahul Gandhi के ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया तो आपको क्यों परेशान होना चाहिए, क्यों नाराज होना चाहिए?
बहुत शुक्रिया आशुतोष जी।
हम्म, हम्म,
पहली बात तो मैं ये कहूँ कि आज का जो दिन है और जो प्रधानमंत्री की भाषा है वो शर्मिंदा करने वाला तो है ही, चिंतित करने वाला भी है। आज हम जब ये बात कर रहे हैं तो भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्मदिन है, जिन्होंने संसदीय मर्यादा और विपक्ष के साथ कैसे रिश्ते होने चाहिए, उसका कितना आदर सम्मान होना चाहिए और उसके विचारों को और उनको साथ लेके चलने की एक मिसाल कायम की। जिन लोगों ने आजादी के आंदोलन में लगातार कांग्रेस का विरोध किया, अंग्रेजों के साथ रहे, इन्हीं के आदरणीय श्यामा प्रसाद मुखर्जी को उन्होंने अपने मंत्रिमंडल में रखा और ये कोशिश की बताने की कोई जबरदस्ती नहीं थी, कोई ऐसी कोई दबाव नहीं था, पूर्ण बहुमत था, हर तरफ प्रचंड लहर थी कांग्रेस की, उसके बावजूद सबको साथ लेकर चलने की कोशिश की और कभी भी किसी के खिलाफ कोई ऐसा शब्द, क्योंकि देखिए जब भारत का प्रधानमंत्री बोलता है तो इतिहास बोलता है, उसके एक एक दिन के भाषण डॉक्यूमेंट होते हैं, ये आने वाली पीढ़ियों के लिए संरक्षित किए जाते हैं और सिर्फ संसद के अंदर नहीं, संसद के बाहर भी।
हम्म।
आपने ये बोला कि कांग्रेस के किसी नेता ने या कुछ बोला होगा, मैं नहीं कह रहा, लेकिन कोई भारत का प्रधानमंत्री पद पर रहा हो,
नहीं बोला बोला होगा नहीं, बोला है, बोला है Pankaj, let's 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 speak fact.
ठीक है, नहीं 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 ठीक है, तो अगर आप अगर आप ये कह रहे हैं कि भारत के प्रधानमंत्री के पास इतना अवकाश और इतना वो है कि वो ऐसे जो नेताओं की ओर से किसी भी तरह, हालांकि वो क्या बोला और क्या उसका अर्थ है वो एक अलग बहस है, मैं उस पर अभी नहीं जाना चाहता।
हाँ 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 हम्म हम्म।
अंग्रेजी में जो बोला और उसका क्या अर्थ और किस तरह से वो
नहीं नहीं पंकज, देखिए देखिए Pankaj Pankaj let's not beat around the bush. कांग्रेसियों ने ऐसा नहीं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बख्शा हो, कांग्रेस की तरफ से बड़े बड़े एक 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 मेरी बात मेरी बात सुन लीजिए, फिर अपनी बात को रखिए।
कोई प्रधानमंत्री कांग्रेस के प्रधान,
मैं कह रहा हूं कि आप उससे बचने की कोशिश ना करें। कांग्रेस कांग्रेस के कई नेताओं ने, बड़े नेताओं ने नरेंद्र मोदी को ऐसे शब्दों से नवाजा है जो आपत्तिजनक है। लेकिन यहां मैं यह भी कहना चाहता हूं, उन्होंने जिन शब्दों का प्रयोग सोनिया गांधी के लिए किया, Rahul Gandhi के लिए किया, वो भी आपत्तिजनक है। तो ऐसा नहीं है कि कांग्रेस ही उसके लिए दोषी, प्रधानमंत्री जी भी उसके लिए दोषी है। लेकिन यह कहना कि अगर बोला होगा, मैं उस पर मेरी मेरी ये टिप्पणी, अपनी बात कंटिन्यू करें।
मैं मैं इसलिए कि आप, मैं दोनों को बराबर नहीं मानता हूं, मैं भारत के प्रधानमंत्री पद के बराबर किसी को नहीं मानता हूं। जो भारत के प्रधानमंत्री पद पर बैठा व्यक्ति है उसके बयान और किसी भी राजनेता के बयान, चाहे वो कांग्रेस पार्टी का हो या कहीं का हो, उसको सब मतलब आप ये नहीं कह सकते कि जो साध्वी प्रज्ञा बोल रही है उसको आप भारत के प्रधानमंत्री के बयान से जोड़ सकते हैं, वो संभव नहीं है।
हम्म
भारत, मैं यही आपको एक निवेदन कर रहा हूं कि भारत का प्रधानमंत्री जब बोलता है तो ये बनाना रिपब्लिक नहीं है। भारत का प्रधानमंत्री जब बोलता है तो भारत का संविधान, भारत की संवैधानिक मर्यादा, भारत का संवैधानिक अतीत और भारत की संसद के हर प्रवेश द्वार पर लगे हुए उपनिषदों के जो श्लोक हैं उनकी मर्यादा से जुड़ा व्यक्ति होता है जब भारत का प्रधानमंत्री बोलता है। अफसोस की बात यह है कि प्रधानमंत्री मोदी इस मर्यादा को ना पालन कर रहे हैं, ना इस पर कोई उनकी चिंता है। अगर भारत के प्रधानमंत्री पद पर कोई कांग्रेस का व्यक्ति बैठा होगा और ऐसी बात करेगा किसी भी विपक्ष के नेता के लिए, तो मैं निश्चित रूप से उसकी निंदा करूंगा और करना सबको निंदा करनी चाहिए। भारत का प्रधानमंत्री कोई आम नेता नहीं है। भारत का प्रधानमंत्री, जैसा मैंने कहा, भारत का इतिहास बना रहा होता है, हर क्षण बना रहा होता है, वो चाहे संसद में हो चाहे संसद के बाहर हो।
ठीक है।
आज नेहरू जी का जन्मदिन, मैं इसीलिए कह रहा हूं कि नेहरू जी ने तो बहुत लंबा शासनकाल सन सैतालीस से चौसठ तक और उसके पहले आजादी के दौर में भी बहुत मत विभिन्नताएं रही, अपनी पार्टी से भी, बाहर के लोगों से भी। आप उनके सारे भाषण, सारी किताबें आज जो भरी पड़ी है उनके लेखन से, आप कहीं एक शब्द दिखा दीजिए किसी के बारे में। तो ये कहना कि किसी और नेता ने भी कहा है इसलिए प्रधानमंत्री ये कहें, ये कोई बात नहीं है। भारत के प्रधानमंत्री पद के पर बने रहने की योग्यता है, आपको उसको अर्जित करना पड़ेगा। अगर आप उसको अर्जित नहीं करते हैं तो आप भारत का स्वाभिमान, भारत का सम्मान और भारत के, भारत का जो भाव है, भारत का भाव क्या है?
ठीक है।
सत्यमेव जयते हर जगह लिखा जाता है, क्यों लिखते हैं हम?
हम्म हम्म।
सत्य जहां है वहीं भारत है। और जब Rahul Gandhi मोबाइल का सवाल उठा रहे थे, आपने इशारा किया, मैं नाम ले रहा हूं, रघुराम राजन ने मई 2023 में साफ कहा है इस बात को कि आप जो फिनिशिंग प्रोडक्ट है और जो प्रोडक्शन है उसको एक साथ नहीं जोड़ सकते।
हम्म। हम्म।
भारत में जो मैन्युफैक्चर हो रहा है मोबाइल, वो असेंबल्ड है, मैक्सिमम वो यहाँ असेंबल होता है, और जो उसके प्रोसेसर जो यहाँ बनने की बातें हैं उस पर सरकार नहीं ध्यान दे रही।
हम्म।
ये रघुराम राजन जो हमारे आरबीआई के पूर्व गवर्नर हैं, उन्होंने बाकायदा चेताया है कि ये जो आप कह रहे हैं कि इससे मैन्युफैक्चरिंग में बहुत बढ़ावा हो रहा है, वैसा नहीं हो रहा है।
ठीक है।
तो अगर Rahul Gandhi ये बात कहते हैं तो वो भारत के अपने विनिर्माण क्षेत्र के विकास और उसके उसके महत्व को दर्शा रहे हैं, और उस पर आप ये भाषा इस्तेमाल कर रहे हैं।
ठीक है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, प्रधान बिल्कुल।
मैं जवाब दे।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।